आचा जी यह देखें, यह हमारे cupcake break हो के निकल है, ठीक है, हार्डी में में 12 मिनट लगे हैं, ठीक है, मेरे oven के अंदर, gas oven में, अब आप देख लें, जिन cupcake climbers को मैंने थोड़ा ज्यादा फिल किया था, वो इस तरह की look दे रहे हैं, और इनके उपर जो मैंने आपको explain किया था, मेरे cupcake करने का तरीका, मैं चेक करती हूं, मैं कोई toothpicks ने इंसर्ट करती है, मैं bounce bag check करती हूं, मेरे cupcake में जो bounce bag दे रहे हैं, तो यह done है, ठीक है, हरे की अपनी look का, यह मेरी butter squash sauce है, जो मैं अभी चूले सो तारी है, आपके सामने, गरम-गरम, इसको मैं आपको चेकिंग के लि मैं इसकी चेकिंग कैसे करती हूं, मैं अपनी lemon curd की चेकिंग भी ऐसे करती हूं, मैं caramel sauce की चेकिंग भी ऐसे करती हूं, इसको international market में बोलते हैं, इस इवाते कि जो मैंने cooking किया, यह एक तरह की candy है, तो candy, thermometers के थूरू, international bakers इनकी checking करता है, लेकिन नो नहीं असान तरीका बता नहीं कर रही है, मुझे यह consistency चाहिए, अपनी butter squash sauce की, यह चीज मेरी check-in यह से होती है, यह बिल्कुल white है, आचा जी, आप यह देखे है, हमारी सारी चीज है, आपके सामने है, जो cupcake bake किया थे, जो butter cream बनाई थी, जो हमने गनाश बनाया, ठीक है, और यह butter squash, सब कुछ फ्रश पीनेट बटर cupcakes हैं, तो इसके अंदर जा रहा है, पीनेट बटर की वज़ा से भीना एक हार्डन सी लुक आ जाती है, ठीक है, आपको अगर करना है, मुझे जैसे इसकी crispy tone पसंद है, जो मैंने आपको बताया था, क्रैकी जैसे एक से ब्राउनी पे एक फ्लेकी टोप आता है मुझे इसकी इसी तरह से पसंद है, लेकिन मुझे लगता है कि explain कर देना ज्यदा बेतर होता है, अगर आपको लगे कि आपको ख्रैकी इस तरह की टॉप नहीं चाहिए, थोड़ा इसको moisture करना आप चाहिए, जैसे हम cake को moisture करता है, तो आप अपने cupcakes को इस brush की मदश से, plain दू अगर आपको लगता है कि आपको थोड़ा सा सौफ चाहिए, तो यह भी आपको कुछ मैस तरह करूंगी कुछ आपके सामने में आपको बता दिया, अभी हमने क्या करना है, आपकी मर्जी है, आप चाहते हो यह दोनों चीज आपको नहीं चाहिए, सिर प्लेन cupcake चाहिए तो आपका cupcake ready है, पीनट बटर cupcake, पीनट बटर frosting, फ्रोस्ट करें, डालें, फॉंटन के टॉपर लगाए, cupcake करें, अगर आप चाहते हैं आपको इसको center fill करना है, आप इसके अंदर अपने इसी चीज से center fill करना है तो आपने nozzle जो आपकी कोई सी भी किस से आप इसको core करते हैं, ऐस ठीक है, core बे मिलते हैं, लेकिन मैंने जैसे पहले भी का था, जो काम आपके easily हो सकता है, असानी से, आप इसे कर लो, निकल आया, इसको भी आपने waste नहीं करना, आप इसका texture देख सकते है, मेरे cup का, ठीक है, आपने इसको waste नहीं करना, इसको हम निकालेंगे, हम इसको fill किस तरह अगर आप चाहरे हैं, तो हलका सा, गनाश, ठीक है, यह आपको मैं समझा रही हो, जरूरी नहीं है कि आपने काम करना है, अगर आपका दल चाहरा है, और आपको थोड़ी variation लानी है अपने काम में, तो यह आपने गनाश फिल कर दिया, आप बटर स्कॉर्स को सॉस ठिकन इसमें डाल सकते हैं, इसको अपने अपनी तदपिक की मदद से, आप इसका इसे निकाल लेते हैं, ठीक है, और जो आपको यह था, सेंटर-फिल के इसके पर वापिस लगा दो, सइड, यह सेंटर-फिल कपकेस सारे किसी तरह से बनते हैं, ठीक है, अभी मैंने क्या कर करना ये मुझे सबसे पहले इतने इन सब कपकेक्स के ऊपर गनाश रगाना है कंश बना है कर माधिनवां कि है मैं क्या करतीः उपना कपकेक को थालती हूं wanna टीए को इस की आपने इस तरीके है लेकिन फिर्म हम करा दें को ऊच मैं आपको पीन टरिके से बटा देती हो चार कपक्केक्स में इस तरह से रथे लिए बनाश के साथ और चार से पीनेट बटर प्था स्वास्थिक से आपको आप बेंपनार्स ड़ीए दिया तन पर पटब लिखाव यह निक्तना रोजटैंटस था क्वरें कॉपकेक्क्स पर बंगतें वो 2D से या 1M ए 1M टिप हो और यह मेंजून फ़िए या 1M थीक है आप पटभ पाइपिंग ऐसे बसबड़ने चाहिते है कि इसको पीनेट बटर क्रीम से फिल करना है, आप ग्लास रखें, ग्लास के अंदर इसको रखें और फिर भी आप कर सकते हैं, मैं हाथ से करती हूं, ठीक है, बटर क्रीम जो हमारी है, इलिया अपने, कुछ काम ऐसे होते हैं जो ग्लास संब के नहीं होसे कि ठीक है, और यह आपकी पाइपिंग भरने, अब आपने क्या करना है, अफने गनाश अपने लगा दिया था, अगर आप यह काम लीं करना चाहरे हो, आप सिर्फ इस सर्फ करना चाहर unterstützen, अपने पाइपिंग भर जो हो इस अगर आप और फिर आपने पाइपिंग बेग घरा उपर से आपने इसको त्विस्ट किया स्ट्रेट रखना है अपनी टिप को आपने अपने कपकेक के ऊपर और प्रेस करना है उपर से ठीक है इसी से अगले कपकेक्स में आपको बताती हूं रोजर्ट कैसे बन दो यह हमारा सेंटर फिल्ड है अब कंसिस्टेंसी देखने बटर क्रीम की यह वही बटर क्रीम है जो मैंने भी आपके सामने बनाई थी अभी आपको इस पर रोजर्ट बनाने आपको कोई गनाश नहीं चाहिए आपको कुछ नहीं चाहिए तो आपने क्या करना है स्ट्रेट रखा प्रेस किया यह आपका रोजर्ट बन दिया थीक है स्ट्रेट रखा थोड़ा प्रेस किया फिर उसी के एर्थ गिल्ड आपने घुमा दिया इसी टिप से आप और क्या कर सकते हैं अब टू यू ठीक है जो मर्जी आपने डिजाइन बनाना है जो मर्जी आपने करना है इसी से आप स्ट्रेट लाइंज डाल दें शेल्स बना दें कुछ भी कर दें देखोर सारी आपके अपने उपर होती है अभी मैंने बटर स्कॉर्ट दालनी है पहरे भी थोड़ी सी गरम है मैंने इसलिए इसको इस बॉल में डाल लिया था कि थोड़ी ठंडी हो जाए इसको भी हम अपने पाइपिंग बैग में डालते हैं और फिर गनाज को भी आप इसकी तरह डाल सकते हैं ठीक है और आप इसको फंट से हलका सा कट करते हैं त्देख लेते हैं कितना कट है ठीक है और जो आपने कपकेक बनाया इसके उपर आने वन सा टेक्ट्च्च्च्ट देगा प्रिजल कर देते हैं इनके ऊपर नहीं कर रहे हैं इनके ऊपर मैं कुछ तिक होती जाएगी तो देखें ठिक होती जाएगी अब ही मैं इनके उपर आपको कुछ स्पिंकल्स डाल के और प्रेजेंट करके दिखा तूंकलेट में